Hello students, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं यूनिट 11 का लास्ट टॉपिक सहकारिता और उपभोक्ता सशक्तिकरण। क्योंकि हमने इससे पहले रिजर्व बैंक, रिजर्व बैंक के कार्य और बैंक के प्रकार सभी हमने कर लिए थे। आज हमारा लास्ट टॉपिक होगा। syllabus के अकॉर्डिंग बिल्कुल नई यूनिट है ये, तो आपको करनी बहुत जरूरी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, सहकारिता क्या है? सहकारिता क्या है? तो जैसा ही नाम से ही लग रहा है कि यहाँ पर कुछ लोग मिलकर किसी कार्य को करते होंगे। दो या दो से अधिक व्यक्ति मिलकर किसी कार्य को एक साथ समान उद्देश्य की प्राप्ति के लिए परस्पर सहयोग से कार्य करना, यही कहलाता है सहकारिता। नेक्स्ट क्वेश्चन टू है, सर्वप्रथम सहकारिता का जन्म कहाँ हुआ? तो सबसे पहले सहकारिता का जन्म हुआ ब्रिटेन में। सबसे पहले सहकारिता का जन्म ब्रिटेन में हुआ। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्ड, सहकारिता के जन्मदाता कौन थे? ब्रिटेन में जन्म हुआ और इसके जन्मदाता जो है रो रॉबर्ट ओवेन कहे जाते हैं। कौन कहे जाते हैं? सहकारिता के जन्मदाता रॉबर्ट ओवेन कहे जाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर, भारत में सहकारी आंदोलन के जन्मदाता कौन थे? भारत में सहकारी आंदोलन के जन्मदाता थे एफ निकोलसन। कौन थे? F Nicholson. फैक्चुअल क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। यदि आप आरबीएसई के जो क्वेश्चन आंसर सीरीज है वहां से आपने नोट्स तैयार किए हैं तो आप बिल्कुल लाइन बाय लाइन इनको लिख लीजिएगा, अपने नोट्स में इनको ऐड करिएगा और बार-बार इनको रिवाइज करिएगा, यहाँ से प्रश्न जो है वो आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव है, ग्रामीण सहकारी साख व्यवस्था के जनक कौन थे? ग्रामीण सहकारी साख व्यवस्था के जनक कौन थे? इसका आंसर है फ्रेडरिक विलियम रेफ्रिजन। इसका आंसर है फ्रेडरिक विलियम रेफ्रिजन। नेक्स्ट है, अभी हमने ग्रामीण सहकारी साख व्यवस्था के जनक देखे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहकारी शहरी सहकारी साख व्यवस्था के जनक कौन थे? शहरी सहकारी साख व्यवस्था के जनक थे Herman Schultz. Next question seven, Bharat में सहकारिता साख अधिनियम कब पारित हुआ? भारत में सहकारिता साख अधिनियम कब पारित हुआ? तो यह पारित हुआ 1904 ईस्वी में और यह 1901 की एडवर्ड लॉ कमेटी की सिफारिश पर पारित हुआ। तो भारत में सहकारिता साख अधिनियम 1901 में एडवर्ड लॉ कमेटी की सिफारिश पर 1904 में पारित हुआ।
क्वेश्चन एट है, सहकारिता का प्रारंभ राजस्थान में कहाँ से हुआ? अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सहकारिता का प्रारंभ राजस्थान में हुआ अजमेर से 1904 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन, सहकारिता का ध्वज कैसा है? अब सहकारिता का ध्वज जो है वो कैसा है? तो यह सात रंग वाली पट्टी है, ठीक है। सहकारिता का ध्वज जो है वो सात रंग वाली पट्टी है। क्वेश्चन टेन, सर्वाधिक सहकारी समितियों वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक सहकारी समितियों वाला जिला कौन सा है? तो इसका आंसर है जयपुर। सर्वाधिक सहकारी समितियाँ कहाँ हैं? जयपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवन देखिए, न्यूनतम सहकारी समितियों वाला जिला कौन सा है? तो जयपुर में सबसे ज्यादा सहकारी समितियाँ हैं। इसके अलावा सिरोही जिले में सबसे कम सहकारी समितियाँ हैं। क्वेश्चन ट्वेल्व है, उपभोक्ता संरक्षण कानून कब बनाया गया? तो ये एग्जाम में पूछा भी गया था। उपभोक्ता संरक्षण कानून जो है वो 1986 में बनाया गया। नेक्स्ट थर्टीन क्वेश्चन है, एग मार्क का संबंध किससे है? तो ऑप्शन जब आ जाते हैं जब हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि एग मार्क का संबंध किससे है, तो बिल्कुल सटीक उत्तर जो है उसको याद करना है आपको कि पर्यावरण मित्र उत्पादों से। सहकारी समिति का पंजीकरण कहाँ कराया जा सकता है? सहकारी समिति का पंजीकरण कहाँ कराया जा सकता है? तो सहकारिता विभाग में ही सहकारी समिति का पंजीकरण कराया जा सकता है। क्वेश्चन फिफ्टीन, आईएसआई, एगमार्क, एफपीओ ये क्या हैं? आईएसआई, एगमार्क, एफपीओ क्या हैं? तो ये सभी एक मानक चिन्ह हैं। जैसा कि हमने देखा कि पर्यावरण के जो मित्र उत्पाद हैं उसका संबंध है एगमार्क से, तो इसी तरीके से आईएसआई और एफपीओ ये सभी मानक चिन्ह हैं। क्वेश्चन 16 है कि उपभोक्ता द्वारा 20 लाख से अधिक एवं 1 करोड़ तक की राशि से संबंधी विवाद की शिकायत किस विभाग में की जा सकती है? उपभोक्ता द्वारा 20 लाख से अधिक और 1 करोड़ तक की राशि, तो ये विवाद के लिए वो शिकायत कर सकता है राज्य उपभोक्ता आयोग के पास। प्राथमिक सहकारी समिति के गठन के लिए न्यूनतम सदस्यों की संख्या कितनी होनी चाहिए? प्राथमिक सहकारी समिति के गठन के लिए मिनिमम कितने सदस्यों की संख्या होनी चाहिए? तो मिनिमम यहाँ पर 15 सदस्य जो है वो होने ही चाहिए। सहकारिता का मूल मंत्र क्या है? सहकारिता का मूल मंत्र क्या है? तो देखिए, पहले जो मंत्र था इसका वो सबके हित में ही हमारा हित है, लेकिन वर्तमान का जो मूल मंत्र है सहकारिता का वो है एक सबके लिए और सब एक के लिए। क्या याद रखना है? एक सबके लिए और सब एक के लिए। नेक्स्ट 19 देखिए, किसी वस्तु या सेवा को खरीदने वालों एवं उसका उपयोग करने वाला क्या कहलाता है? तो बिल्कुल ये तो हमें पता है कि उपभोक्ता ही कहलाता है, क्योंकि वही वस्तु या सेवा को खरीदता है, वही उपयोग करता है।
क्वेश्चन ट्वेंटी, जिला उपभोक्ता मंच में शिकायत कितनी राशि तक की जा सकती है? हमने देखा राज्य उपभोक्ता मंच पर शिकायत करना, तो उसमें देखा हमने 20 लाख से 1 करोड़। अब जिला उपभोक्ता मंच में यदि शिकायत करनी है तो कितनी राशि वाला जा सकता है? जिसकी जो 20 लाख रुपए तक की शिकायत करना चाहता है तो वह जिला उपभोक्ता मंच में जा सकता है। क्वेश्चन 21, राष्ट्रीय उपभोक्ता आयोग कितनी राशि से संबंधित विवाद की सुनवाई करता है? यह करता है 1 करोड़ से अधिक की राशि। नेक्स्ट है, बालकों के अधिकार बिल उन्नीस सौ बानवे का कौन सा अनुच्छेद कहता है कि मुझे मेरे अधिकारों को जानने का अधिकार है? तो यह कहता है अनुच्छेद 42। अनुच्छेद 42 के अंतर्गत बालकों के अधिकार बिल उन्नीस सौ बानवे, ये अनुच्छेद उन्नीस सौ, अनुच्छेद 42 कहता है कि मुझे मेरे अधिकारों को जानने का अधिकार है। नेक्स्ट है, विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाते हैं 15 मार्च को। क्वेश्चन 24, भारत में किसने उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम पारित किया? भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम जो 1986 में आया तो इसे किसने पारित किया? इसे पारित करने वाले थे राजीव गांधी। और डेट याद रखनी है 24 दिसंबर 1986। ठीक है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 में आया, 24 दिसंबर 1986 में राजीव गांधी ने इसे पारित करवाया। भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो अभी हमने देखा 24 दिसंबर को। भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाते हैं 24 दिसंबर को। और विश्व में उपभोक्ता दिवस कब है? विश्व उपभोक्ता दिवस 15 मार्च। नेक्स्ट, तो ये आपका अंतिम प्रश्न था। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। और सभी प्रश्न जो हैं वो अनिवार्य हैं, एक भी प्रश्न जो है वो आपको छोड़ना नहीं है, सभी आपको याद रखने हैं। तो याद करने के जो तरीका है वो यही होता है कि आप वीडियो को 2 या 3 बार देखिए, जहां भी आप नोट कर रहे हैं नोट करिए। इसके बाद जब हम यूनिट वाइज इसका टेस्ट लेंगे तब आपको और भी अच्छे तरीके से आपकी रिवीजन हो जाएगी। तो बेस्ट ऑफ लक आपकी तैयारी के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.